सरफराज खान ने तो कमाल ही कर दिया। भारत न्यूजीलैंड के बीच चल रहे दूसरे टेस्ट के पहले दिन जब कप्तान Rohit Sharma को डीआरएस लेने का मन नहीं कर रहा था, तो सरफराज ने मस्त अंदाज में कहा, भैया भरोसा करो, ये गेंद बल्ले से दूर जा रही है। पारी के 24वें ओवर में अश्विन की गेंद पर जब Will young ने फ्लिक शॉट मारने की कोशिश की, तो सरफराज ने झट से रोहित के पास जाकर उन्हें मना लिया। जैसे ही रोहित ने सरफराज की बात मानी, सबको पता था कि यह एक बड़ा मोड़ आने वाला है। डीआरएस रिप्ले में दिखा कि सच में गेंद बल्ले से एक इंच दूर ही थी और अंपायर को अपनी not out की दलील वापस लेनी पड़ी। Will young 18 run बनाकर पवेलियन लौट गए और ऋषभ पंत ने कैच लेकर इसे और भी शानदार बना दिया। इस घटना ने दिखा दिया कि कैसे एक भरोसेमंद साथी और थोड़ा सा आत्मविश्वास मैच की दिशा बदल सकता है। और क्या मजेदार बात है कि सरफराज को यह मौका केएल राहुल की जगह मिला था, क्योंकि पहले टेस्ट में उनकी शतकीय पारी ने सबका दिल जीत लिया था। तो भैया, सरफराज की ये जिद और रोहित का विश्वास, दोनों ने मिलकर टीम इंडिया को एक जरूरी विकेट दिला दिया। अब बस ये देखना है कि आगे और क्या मस्ती होती है।